सूरज हमारे लिए कितना खास है, ये बात आप इस वीडियो में जानने वाले हो कि क्या होगा अगर सूरज अचानक से गायब हो जाए और कुछ दिनों तक वापस ही ना आए। सूरज के बिना क्या पृथ्वी पर इंसान जी पाएंगे? सूरज के बिना पृथ्वी का क्या हाल होगा? क्या सारी पृथ्वी तबाह हो जाएगी? सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। सूरज ही वो चीज़ है जो अपने गुरुत्वाकर्षण बल की मदद से धरती को अपने चारों तरफ घुमाता रहता है, लेकिन सूरज के गायब हो जाने की वजह से सौरमंडल के सारे ग्रह अपनी जगह से हिलकर अलग-अलग दिशाओं में चले जाएंगे। पृथ्वी भी बिना किसी कंट्रोल के अंतरिक्ष में इधर-उधर तैरने लगेगी। धरती के एक साइड दिन का समय चल रहा होगा तो दूसरी साइड रात होगी और अभी भी पृथ्वी पर सब कुछ नॉर्मल चल रहा होगा और हमको आसमान से सूरज भी नज़र आएगा, क्योंकि सूरज की लाइट को धरती पर पहुंचने के लिए करीब आठ मिनट बीस सेकंड लगते हैं। आठ मिनट बीस सेकंड के बाद धरती पर अंधेरा छा जाएगा और लोगों को कुछ पता भी नहीं चलेगा कि ये सब क्या हो रहा है, अचानक अंधेरा क्यों छा गया। दिन में भी आसमान के सारे तारे नज़र आने लगेंगे, क्योंकि दिन में सूरज की रोशनी की वजह से वो हमें नहीं दिखते थे। लेकिन अब सूरज ही गायब हो गया है तो सारे तारे भी नज़र आएंगे। सूरज के गायब हो जाने की वजह से चांद और बाकी सारे ग्रह जो सूरज की रोशनी के कारण प्रकाशित होते थे वो सारे नज़र नहीं आएंगे। एक घंटे के बाद आधी दुनिया के लोग ये समझ नहीं पाएंगे कि आखिर ये सब क्या हो रहा है। जहां रात थी वहां तक भी ये खबर पहुंच जाएगी कि धरती के दिन वाले भाग में भी अचानक रात हो गई है। सारी दुनिया इस घटना से हैरान हो जाएंगे। पृथ्वी के वातावरण में धीरे-धीरे नमी कम हो जाएगी और धरती धीरे-धीरे ठंडी पड़ने लगेगी, क्योंकि धरती के अंदर बहुत सारी ऊर्जा और ज्वालामुखी है। इसी की वजह से यह अभी भी गर्म रहेगी और ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। सूरज के गायब हो जाने के 24 घंटे बाद भी सूरज नहीं निकलता है। अब लोग सूरज के आने की उम्मीद कर रहे होंगे। सुबह के आठ नौ बज गए हैं, फिर भी सूरज आ नहीं रहा है। पूरे देश की सरकार भी कुछ नहीं कर पा रही है, क्योंकि इसका हल पाना इंसानों के बस की बात नहीं है। अब धीरे-धीरे पृथ्वी का तापमान आठ डिग्री तक नीचे गिर जाएगा। सारे पेड़ पौधे और जानवर इस बदलते मौसम के चलते कमज़ोर होने लगेंगे। इतना सब कुछ होने के बावजूद भी समुद्री जीवों पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। सूरज के बिना पृथ्वी के वातावरण में मौजूद ऊर्जा तीन चार दिन में ही ख़त्म हो जाएगी और एक हफ्ते बाद पृथ्वी का वातावरण माइनस में चला जाएगा।
जिसके चलते पृथ्वी पर मौजूद सारा पानी और लिक्विड बर्फ़ बनने लगेगा और पेड़ पौधे मुरझाने लगेंगे। कुछ हफ्ते में पानी के बर्फ़ बन जाने की वजह से इंटरनेट भी बंद हो जाएगा, क्योंकि सारे इंटरनेट के ऑप्टिकल फाइब्रेस केबल समुद्र के अंदर बिछी होती है। लेकिन पानी के बर्फ़ बन जाने की वजह से ऑप्टिकल फाइब्रेस केबल भी नष्ट हो जाएंगे। इसके अलावा सारी दुनिया की बिजली भी चली जाएगी, क्योंकि बिजली भी पानी की मदद से ही उत्पन्न होती है और बिजली ना होने से दुनिया में सभी तरह के इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स काम करना बंद कर देंगे। कुछ ही दिनों में पृथ्वी पर मौजूद ज़्यादातर पेड़ पौधे नष्ट हो जाएंगे। इसके चलते शाकाहारी जानवर और पक्षी भी धीरे धीरे मर जाएंगे। सारे आसमान के तारे भी अलग अलग तरह से दिखने लगेंगे, क्योंकि पृथ्वी अंतरिक्ष में तैरते तैरते आगे निकल चुकी होगी। एक महीने बाद धरती पर तापमान 40 डिग्री तक नीचे चला जाएगा और हमारी नीले रंग की पृथ्वी बर्फ़ की वजह से अंतरिक्ष में सफ़ेद रंग की दिखने लगेगी। धरती के सारे पेड़ पौधे और जानवर खत्म हो जाएंगे। समुद्र के जम जाने की वजह से ज़्यादातर समुद्री जीव भी मर जाएंगे। फिर ज्वालामुखी के आसपास वाली नदियों में ही पानी बिना जमे रहेगा। एक दो महीने में ही पृथ्वी पर से मानव सहित सारे इंसानों का अस्तित्व मिट जाएगा। धरती पर मौजूद सारे बिल्डिंग बर्फ़ से जम जाएगी। चारों तरफ बर्फ़ की बड़ी बड़ी चट्टानें ही नजर आएगी। भले ही पृथ्वी के ऊपर का तापमान माइनस चालीस से अधिक हो गया होगा, फिर भी पृथ्वी के निचले हिस्से में इसका भू तापमान अभी भी काम कर रहा होगा, जिसके चलते कुछ समुद्री जीव जो बहुत ही गहराई में रहते हैं वो जीवित रहेंगे। लेकिन बिना सूरज के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण पृथ्वी तेजी से अंतरिक्ष में आगे बढ़ रही होगी और संभव है कि ब्लैक होल के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण सारी की सारी पृथ्वी ब्लैक होल में समा जाएगी और कुछ ही सेकंड में सारी पृथ्वी नष्ट हो जाएगी। मतलब बिना सूरज के पृथ्वी कुछ ही महीनों में तबाह हो जाएगी। या तो वो किसी क्षुद्र ग्रह से टकरा जाएगी या ब्लैक होल की खुराक बन जाएगी। सूरज के बिना पृथ्वी का नष्ट होना तय है और अब आप जान गए होंगे कि सूरज देवता जी क्यों ज़रूरी है हम सब के लिए। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो इस चैनल को लाइक शेयर ज़रूर करें और ऐसे ही रहस्यमय वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बगल वाले बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।